आज मैं मीठा चीला बनाने जा रही हूँ तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे मीठा चीला बनाने के लिए मैं एक कटोरी गुड़ ले ली हूँ और बड़े कटोरी से एक कटोरी गेहूँ की आटा, एक हम बॉल ले लेंगे और इसमें सबसे पहले हम गुड़ डाल देंगे। तो गुड़ आप लोग कद्दूकस करके या तोड़ करके ले लीजिएगा। तो मैं तोड़ करके ले ली हूँ। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो एक कटोरी गुड़ थी, उसी कटोरी से एक कटोरी में अभी पानी डाल दी हूँ। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे या इसे साइड में रख देना है ताकि गुड़ अच्छे से फूल जाए। हम गैस पे एक कढ़ाई ले ली हूँ, इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। बड़े चम्मच से एक चम्मच तेल डाल देना है, तो मैं सरसों की तेल डाली हूँ। अब एक चम्मच जीरा डाल देंगे। चार पांच हरी मिर्च बिल्कुल बारीक काट करके डाल देना है। अदरक डाल देंगे एक इंच कद्दूकस करके। तो हरी मिर्च, अदरक, जीरा पक चुकी है। अब इसमें हम एक चम्मच हींग डाल देंगे। अब टमाटर मैं यहाँ पे ले ली हूँ चार बड़े साइज की टमाटर बिल्कुल बारीक काट करके, तो टमाटर डाल देना है। टमाटर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे अदरक हरी मिर्च के साथ। अब इसमें मसाला डाल देना है। तो एक छोटी चम्मच में हल्दी पाउडर ले ली हूँ, एक चम्मच मिर्च पाउडर डाल देना है। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दी हूँ और आधी चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। अब सारी मसाला टमाटर के साथ हमें धीमी आंच पे पकाना है, इसे चलाते हुए बीच बीच में। तो देखिए बीच बीच में चलाते हुए मसाला मैं अच्छे से पका ली हूँ। तो तेल छोड़ दिया है, टमाटर भी सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें हम हरी मटर डाल देंगे। तो एक कटोरी में हरी मटर डाल दी हूँ। अब इसमें नमक डाल देंगे। तो टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है, तो एक चम्मच में नमक डाल दी हूँ। कस्तूरी मेथी एक चम्मच डाल देंगे।
धीमी आंच पे ही हम बीच बीच में चलाते हुए इसे और पका लेंगे दो मिनट। तो देखिए दो मिनट में पका ली हूँ, फिर से तेल छोड़ दिया है और मटर भी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हरी मिर्च ऐसे ही साबुत हम चार पांच डाल देंगे। तो तीखा आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं चार पांच हरी मिर्च साबुत डाल दी हूँ। अब उबला हुआ आलू ले लेंगे और इसमें तोड़ करके डाल देंगे। तो हाथ से ही तोड़ करके डालना है, चाकू से काट करके नहीं डालना है, हाथ से ही तोड़ करके हम इसमें डाल देंगे। तो चार मैं बड़े साइज़ की आलू तोड़ करके डाल दी हूँ। अब मसाले में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से मैं मसाले के साथ आलू को भी भून ली हूँ। दो मिनट पका लेना है धीमी आंच पे। तो अच्छे से सारी मसाला पक चुकी है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। दो गिलास में पानी डाल दी हूँ। तो आप लोग ग्रेवी अपने हिसाब से गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इतनी गाढ़ी रखना है, थोड़ी सी हम पतला ही रखेंगे कि जैसे जैसे ये फिर ठंडी होगी तो गाढ़ी हो जाएगी। अब इसे हम ढक करके धीमी आंच पे पाँच मिनट इसे हम पका लेंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो चुकी है, सब्जी अच्छे से उबल चुकी है, पक गई है। अब इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे। तो आधी छोटी चम्मच में गरम मसाला डाल दी हूँ। हरा धनिया डाल देंगे काट करके। तो देखिए इतनी गाढ़ी ये हो गई है पकते पकते, और भी गाढ़ी हो जाएगी ये ठंडा होने पे। तो हमारी ये आलू की सब्जी बन के तैयार हो गई चीला के लिए। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब देखिए गुड़ अच्छे से पिघल चुकी है, पानी में मिल चुकी है। तो एक बार हम चम्मच से और मिला देंगे इसे।
तो मिला दी हूँ, गुड़ अच्छे से मिल चुकी है। अब थोड़ा थोड़ा डाल करके आटा हम इसमें घोल देंगे, मिक्स कर देना है। तो थोड़ी थोड़ी आटा डाल करके इसे मिक्स करते जाना है। तो देखिए अच्छे से मैं घोल तैयार कर ली हूँ। तो एक कटोरी आटा, एक कटोरी गुड़ और एक कटोरी पानी डाली हूँ। तो इतनी गाढ़ी घोल हमें तैयार करना है। अब गैस पे एक तवा ले ली हूँ, तो एक तवा ले लेना है और एक चम्मच हम तेल डाल देंगे और इस पर अच्छे से फैला देना है। अब इसके ऊपर हम घोल डाल देंगे। तो जितनी छोटी बड़ी आप लोगों को बनानी हो उस हिसाब से इस पर घोल डाल देना है और कलछी से हम इसे फैला देंगे, इसके ऊपर फैला देना है। तो तुरंत नहीं पलटना है इसे। तो देखिए ऊपर से बिल्कुल ये सूख चुकी है। जब ऊपर से सूख जाए उस टाइम इसे पलट देना है, दूसरी तरफ पलट देना है। अब दोनों तरफ से पलट पलट करके हम सेक लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ से ये अच्छे से सिक चुकी है। तो ऐसे ही बना करके तैयार कर लेना है। हमारी चीला ये बन के तैयार हो गई है। तो ऐसे मैं बना लूँगी। अब हम तेल नहीं डालेंगे, बिना तेल के ही बनाएंगे। पहली बार बनाएंगे तो तेल एक चम्मच डाल देंगे और दूसरी तीसरी जब बनाएंगे अब हम तो बिना तेल के ही बनाएंगे। तो फिर से मैं इस पर डाल दी हूँ घोल और इसे अच्छे से फैला दी हूँ। देखिए ऊपर से अच्छे से ये सूख चुकी है। दूसरी तरफ हम पलट देंगे। तो कितनी अच्छी है बन के तैयार हुई है। तो दोनों तरफ से पलट पलट करके सेक लेना है। तो आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा तेल डाल करके भी सेक सकते हैं या बिना तेल के भी बना सकते हैं। पहली बार बनाएंगे तो थोड़ी सी तेल डाल दीजिएगा ताकि तवा पे चिपकेगी नहीं है। तो देखिए हमारी ये बिना तेल वाली भी चीला बन के तैयार हो गई है। तो ऐसे ही मैं सारी चीला बना करके तैयार कर लूँगी। तो देखिए मैं चीला बना करके तैयार कर ली हूँ।
तो देखिए ये कितनी सॉफ्ट बन के तैयार हुई है। बहुत ही मुलायम और बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होती है। तो एक बार आप लोग मेरे तरीक़ा से ज़रूर बनाइएगा। और इसके साथ ये आलू की सब्ज़ी, आलू मटर की पतली सब्ज़ी इसके साथ बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। या आप अचार के साथ भी खा सकते हैं। तो ये मैं आंवला की अचार जो बनाई थी, वो अचार है। तो हमारी ये चीला और आलू मटर की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। एक बार बना करके ज़रूर खाइएगा और बताइएगा कि आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।